दोस्तों स्वागत है elegant tutorial के यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में आप class 10 के एनसीईआरटी का Chapter 5 Arithmetic Progressions में ex 5.2 के question number 11 का सॉल्यूशंस को देखेंगे। इससे पहले आपको इसी एक्सरसाइज से 1 टू 10 तक का सॉल्यूशन प्रोवाइड कराया जा चुका है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को subscribe और video को लाइक अवश्य करें। ex 5.2 का question number 11 है, which term of the AP three comma fifteen comma twenty seven comma thirty nine, और इसी तरह से यह सीरीज आगे की ओर बढ़ रहा है, will be one thirty two more than its fifty fourth term. तो क्वेश्चन क्या कर रहा है कि ये three comma fifteen comma twenty seven comma thirty nine ये हमको ap में दिया गया है। तो इस ap का जो फिफ्टी फोर्थ टर्म होगा, ठीक है, जो भी फिफ्टी फोर्थ टर्म होगा उसमें हम 132 को अगर प्लस कर दें तो वह जो वैल्यू आएगा तो इस ap का कौन सा टर्म होगा, इसी को यहाँ पर फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ए फिफ्टी फोर्थ टर्म को निकालेंगे, ठीक है। तो ए फिफ्टी फोर्थ टर्म हम कैसे निकालेंगे, उसके लिए हमको ए चाहिए और डी चाहिए, जो कि यहाँ पर दोनों दिया गया है। तो given A is equal to कितना है, तो 3, A is equal to 3 and D is equal to जो कॉमन डिफरेंस है वह 15 माइनस 3 करेंगे तो ये होगा 12, ठीक है। अब हमको सबसे पहले कि ए फिफ्टी फोर हमको फाइंड करना है, तो A fifty four is equal to A plus fifty three और डी, ठीक है। तो यहाँ पर ए का वैल्यू हम पुट करते हैं, तो ए का वैल्यू यहाँ है 3 प्लस 53 इंटू डी का वैल्यू है यहाँ पर 12, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे 3 प्लस ये कितना होगा 12 थ्री जा थर्टी सिक्स थ्री और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी और प्लस थ्री तो सिक्सटी थ्री। इस तरह से ए फिफ्टी फोर जो आया इसका वैल्यू वह 639 हुआ ए फिफ्टी फोर। अब हमको यहाँ पर फाइंड तो करना है यहाँ पर कि इसमें हम 132 प्लस करेंगे तो वह जो वैल्यू होगा वह कौन सा टर्म होगा इस ap का। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, A fifty four plus one thirty two, ठीक है। तो ये जो वैल्यू होगा तो हम क्या इसको ए एन लिख सकते हैं क्या, nth term of the AP, ठीक है। तो अब यहाँ पर ए फिफ्टी फोर, तो ए फिफ्टी फोर हम कितना फाइंड किए, six hundred thirty nine, six hundred thirty nine plus one hundred thirty two is equal to A N. तो इसको हम प्लस करेंगे तो प्लस करेंगे कितना होगा, नाइन और टू एलेवन वन, फिर थ्री थ्री सिक्स और प्लस वन सेवन, यानी सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन ये हमको ए एन का वैल्यू आया। इस तरह से ए एन का जो वैल्यू आया वह सेवन हंड्रेड सेवेंटी वन आया। हमको एन का वैल्यू फाइंड करना है, तो A N is equal to क्या होता है फॉर्मूला, तो A plus N minus one into D. तो ए एन जो फाइंड किया यहाँ पर कितना है, तो seven hundred seventy one, seven hundred seventy one is equal to A है यहाँ पर थ्री प्लस एन माइनस वन और डी है यहाँ ट्वेल्व। तो हमको सिर्फ यहाँ एन का वैल्यू को फाइंड कर देना। इस थ्री को हम लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये माइनस होगा कितना, seven hundred sixty eight is equal to N minus one into twelve. तो एन माइनस वन का वैल्यू कितना, therefore N minus one is equal to क्या होगा, ये डिवाइड हो जाएगा, नहीं सेवन हंड्रेड सिक्सटी एट और divide by twelve, seven hundred sixty eight divide by twelve. अब यहाँ पर क्या होगा, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और फिर ये ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, मीन्स क्या ये sixty four. Therefore N is equal to sixty four plus one, तो इसका जो वैल्यू आया वह कितना आया, सिक्सटी फाइव। तो हमको जो ये फाइंड करने के लिए कहा रहा था कि इस ap का कौन सा टर्म होगा जो कि ए फिफ्टी फोर में वन थर्टी टू हम प्लस कर देंगे तो वह टर्म है सिक्सटी फाइव। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो कृपया लाइक कमेंट और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।